Hello dear students, Parivartan classes पर एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग Polytechnic से रिलेटेड सात सवाल लेकर के फिर से आ चुके हैं फिजिक्स का। ये पहला प्रश्न आपके सामने है। देखिए, बैटरी के टर्मिनल के साथ जोड़े गए वोल्ट मापी का पाठ्यांक 9 वोल्ट है। जब बैटरी से लैंप जलाए जाते हैं तो पाठ्यांक 6 वोल्ट हो जाता है। यदि लैंपों का प्रतिरोध 24 ओम है तो बैटरी का प्रतिरोध बताइए। ध्यान से समझिए इस प्रश्न को क्या कह रहा है। ये वोल्ट मापी का पाठ्यांक 9 वोल्ट तब होता है जब सीधे बैटरी से जोड़ा जाता है। कैसे जोड़ा जाता है? सीधे बैटरी से जब जोड़ते हैं तो कितना होता है? 9 वोल्ट। तो ये जो बैटरी है यानी जो सेल है, उस सेल का विद्युत वाहक बल E बराबर हो जाएगा 9 वोल्ट। ठीक, सेल का विद्युत वाहक बल 9 वोल्ट हो गया। अब कह रहे हैं कि पाठ्यांक 6 वोल्ट हो जाता है कब? जब बैटरी से लैंप जलाए जाते हैं, यानी जो तार जोड़ दिया जाता है उस तार का जो पाठ्यांक है वो हो जाता है 6 वोल्ट, यानी V बराबर 6 वोल्ट हो गया। ठीक, और इसमें आगे कह रहे हैं कि यदि लैंपों का प्रतिरोध 24 ओम है, यानी लैंपों का प्रतिरोध का मतलब यहाँ R से है, ठीक है, R का मान कितना है? 24, तो R बराबर लिख देंगे 24 ओम। ठीक, और आगे फिर क्या कह रहे हैं कि बैटरी का प्रतिरोध बताइए। देखिए, बैटरी यानी सेल का आंतरिक प्रतिरोध हमको निकालना है। तो सेल का जो कुल प्रतिरोध होता है, देखिए कुल विद्युत वाहक बल जो होता है E, ये आपका E जो है ये किसके बराबर होगा? देखिए समझ लीजिए, फिगर बना के हम आपको समझा दे रहे हैं कि ये सेल है और सेल का अपना आंतरिक प्रतिरोध कुछ होगा और बाह्य प्रतिरोध कुछ होगा। ठीक, ये बाह्य प्रतिरोध आर है, आंतरिक प्रतिरोध स्मॉल आर है, सेल का विद्युत वाहक बल ई है। अब सेल से जब धारा निकलेगी, देखिए कुछ विभव यहाँ होगा, कुछ आंतरिक विभव यहाँ होगा। ठीक है, तो सेल का जो विभव होता है, सेल ये जब तार को जोड़ देंगे तो इसमें जो विभव मापी का पाठ्यांक होता है उसको V मानते हैं, और ये V बराबर होता है I R. ठीक, और ये आंतरिक सेल है, यहाँ पर हम विभव मान लेते हैं I डैश। अब ये I डैश किसके वी डैश किसके बराबर होगा? देखिए सेल का आंतरिक विभव जो होगा वो हम we dash मान ले रहे हैं, तो ये we dash किसके बराबर हो जाएगा? आई इंटू are के, है कि नहीं? अब इन दोनों विभव, ये दोनों विभव मिलकर के इस सेल के विद्युत वाहक बल के बराबर होंगे, है ना। तो सेल के विद्युत वाहक बल के बराबर होंगे तो ये कितना होगा? E बराबर आपका बनेगा V प्लस वी डैश. बात समझ में आई? V का मान क्या होगा? I इंटू आर, और ये V डैश होगा I इंटू आर, है ना, स्मॉल आर. अब यहीं पर वैल्यू पुट करिए कम से, E का मान कितना हो गया आपका? E का मान रखिए तो ये आपका बन जाएगा कितना, ये 9 वोल्ट, ये नौ वोल्ट हो गया। आई कॉमन ले लीजिए, capital R plus small R, तो ये नौ बराबर आई, देखिए अभी आई नहीं पता है तो यहाँ से हम आई निकाल लेते हैं, क्योंकि V बराबर I into are होगा, तो V बराबर I into are, तो आई बराबर बनेगा V अपान आर. विभव कितना है, सेल में जो बैटरी से जोड़ देते हैं तो विभव इसमें कितना आता है छः, तो यहाँ छः लिखेंगे, और प्रतिरोध कितना है चौबीस, चौबीस ये कर लीजिए छः चौक चौबीस, तो आई का मान आ गया एक बटे आर. ठीक, आई का मान ये मिल गया। अब यहाँ पे क्रम से हम रखेंगे, तो रखिए देखिए क्या मिलता है आपको। ये क्रम से सॉल्व करेंगे, आई का मान एक बटे ये चार है, एक बटे चार, और ये कैपिटल आर आपका हो जाएगा चौबीस, और स्मॉल are वही तो निकालना है, आंतरिक प्रतिरोध यानी बैटरी का प्रतिरोध। ये गुणा करिए नौ चौक छत्तीस और बराबर चौबीस प्लस are. अब ये हो जाएगा आर बराबर छत्तीस माइनस चौबीस, अब छत्तीस में से चौबीस घटा दीजिए, यही आ गया आपका आंतरिक प्रतिरोध स्मॉल are. छः में से चार गए दो और यहाँ तीन में से दो गए एक, यानी बारह ओम होगा। तो देखिए इसमें कौन सा ऑप्शन सही है, दूसरा ऑप्शन इसमें सही है, तो ये होगा कितना बारह ओम, ये आपका ऑप्शन सही हो गया। ठीक, चलिए अब इसके बाद अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं क्रम से। ये दूसरा प्रश्न कह रहे हैं कि दो सेल जिनमें प्रत्येक का विद्युत वाहक बल, देखिए सेल वाला ये भी सवाल है, तो दो सेल, इसको पहले प्रश्न लगा दें ठीक से, तो दो सेल जिनका विद्युत वाहक बल जो है वो कितना है, इसको उलट देते हैं यहीं पे, विद्युत वाहक बल सेल का। अब बताइए इसको कैपिटल ई माने कि स्मॉल ई माने, तो सेल का कह रहा, कह रहा है ना, तो दो सेलों का विद्युत वाहक बल, तो इसका मतलब यहाँ ई होगा, ई बराबर एक दशमलव पाँच वोल्ट, ये हो गया। अब आगे कह रहे हैं कि आंतरिक प्रतिरोध दो ओम है, स्मॉल are बराबर दो ही ओम कर लो। आगे फिर क्या है, समांतर क्रम में जुड़े हैं, ये दो ओम के प्रतिरोध समांतर क्रम में जुड़े हैं और दोनों सेल एक ओम प्रतिरोध के साथ जुड़े हुए हैं, परिपथ में धारा ज्ञात कीजिए। ध्यान से प्रश्न समझिए। देखिए सेल का विद्युत वाहक बल मिल गया आपको, दो आंतरिक प्रतिरोध दो ओम के हैं, समांतर क्रम में जुड़े हैं, तो अगर समांतर क्रम में जुड़े हैं दो ओम वाले, तो पहले इनका प्रतिरोध निकाल लीजिए आर डैश, है ना, तो समांतर क्रम में जो जुड़ा है उसको मान लेते हैं आर डैश, तो समांतर वाले में कैसे निकालते हैं, वन अपान आर करके, तो वन अपान आर डैश बराबर वन अपान टू और प्लस वन अपान टू। क्यों ऐसा किया गया कि दो ओम के दोनों प्रतिरोध समांतर क्रम में है ना, तो समांतर वाला वन अपान आर होता है, तो वन अपान आर कर लिए हम लोग। अब यहाँ से होगा आर डैश बराबर ये दो हो गया, दो बटे दो कट जाएगा, एक आएगा, तो आर डैश आपका आ गया एक, ठीक, आर डैश का मान एक ओम मिल गया।
अब इसके बाद अब देखेंगे हम लोग क्या कि एक ओम प्रतिरोध के साथ जोड़ा गया है, दोनों सेलों को एक ओम प्रतिरोध से जोड़ा गया, मतलब जो तार लगाया गया है वो कितने ओम का है, एक ओम का, कैपिटल आर बराबर एक ओम हो गया। अब परिपथ में धारा निकालनी, देखिए कैसे निकालेंगे, अभी हमने बताया ना क्या, ई बराबर क्या मिला था, चलिए इधर लगाते हैं साइड करके, ई बराबर अभी लिखा था ना, ई बराबर ये I capital R plus I small R, यही ना, तो आई कॉमन ले लीजिए, तो आई बराबर आपको मिल जाएगा E upon small R plus capital R. अब यही वैल्यू रख दीजिए एक दशमलव पाँच, स्मॉल are कितना हो गया आपका टोटल, मतलब ये are dash है ना, ये कितना हो गया एक ओम, और ये इसको स्मॉल are ही मान लीजिए, कुल आंतरिक प्रतिरोध स्मॉल are हो जाएगा, है ना, तो small R plus capital R कितना एक ओम। अब ये सॉल्व कर लीजिए तो कितना बन जाएगा एक दशमलव पाँच बटे दो। अब दो से इसको काट देंगे तो दो सते चौदह, जीरो दशमलव सात, यहाँ बचा एक, दो पच्चे दस, तो ये आई बराबर जीरो दशमलव सात पाँच एम्पियर हो जाएगा। चलिए अब देखते हैं कौन सा प्रश्न इसमें सही होगा, कौन सा ऑप्शन सही होगा। जीरो दशमलव सात पाँच आया ना, कौन सा सही होगा, ये तीसरा वाला। चलिए तो फिर इसको सही कर लेते हैं हम, ये तीसरा यहाँ से सही हो गया, ठीक, तीसरा ऑप्शन। अब देखते हैं तीसरे सवाल को। ये तीसरा सवाल क्या कह रहा है, ये कह रहे हैं इसमें दो तरंगों के आयामों का अनुपात, दो तरंगों के आयामों का अनुपात दिया हुआ है, मतलब ए वन और ए टू दिया हुआ है आयाम। पहले तरंग का आयाम मान लेते हैं ए वन और दूसरे का ए टू, तो ए वन और ए टू का अनुपात कह रहे हैं एक अनुपात चार है, तो इनकी तीव्रताओं का अनुपात निकालना है। तो हम जानते हैं कि आयाम जो होता है, ये तीव्रता जो होती है आयाम के वर्ग के अनुपाती होती है, ठीक। तो यहाँ से बनेगा I one बराबर I one बराबर ए वन स्क्वायर, और यहाँ से आई टू बराबर ए टू स्क्वायर, दोनों का अनुपात बराबर होगा ए टू स्क्वायर। ये क्रम से कर लीजिए। अब क्या दिया हुआ है, A one upon A two दिया ना, तो यहीं रख लीजिए। देखिए तीव्रता का अनुपात पूछ रहे हैं तो I one upon I two बराबर क्या बनेगा, A one upon A two का होल स्क्वायर, यहीं रख दीजिए मान। A one upon A two का मान एक बटे चार, तो ये आएगा एक बटे सोलह, ठीक। तो एक बटे सोलह, ये कौन सा ऑप्शन सही होगा, इसमें भी तीसरा वाला सही है ये, ठीक, ये सही हो गया। चलिए अब लगाते हैं इसके बाद अगला ये चौथा प्रश्न। चौथे प्रश्न में क्या कह रहे हैं कि एक बल्ब पर, एक बल्ब पर 100 वाट, क्या 100 वाट और 220 वोल्ट अंकित है, बल्ब के तंतु का प्रतिरोध बताइए। तो देखिए सामर्थ्य दिया हुआ है और विभव दिया हुआ है, ठीक। तो चलिए P का मान लिखेंगे यहाँ पर, P कितना दिया हुआ है, P बराबर 100 वाट है ना, P का मान 100 वाट और विभव कितना दिया हुआ है, V बराबर 250 वोल्ट हो गया। अब इसमें निकालना है R का मान, तो ये फार्मूला तो आप याद ही कर लिए हो सब ना। P बराबर क्या होता है, V I V square T upon V square upon R, I square up R. तो इसमें देखिए V P V R जिसमें हो, P बराबर V square upon are, ये वाला लग जाएगा फार्मूला। तो R बराबर निकालना, तो R बराबर बनेगा आपका V square upon P। तो यही वैल्यू क्रम से रख लीजिए, तो कितना आएगा, V का मान रखिए 250 और गुणे फिर 250 और बटे में क्या हो जाएगा, ये बटे में हो गया P का मान 100, ये दो जीरो काट दीजिए, इसमें से 25 गुणे 25 आ जाएगा, R बराबर 625 ओम। ठीक, तो 625 ओम देखिए कौन सा सही होगा ऑप्शन, इसमें दूसरा वाला ऑप्शन इसमें भी सही हो जाएगा, ये 625। ठीक, चलिए चौथा प्रश्न हो गया। अब देखेंगे हम लोग पांचवा प्रश्न। पांचवें प्रश्न में क्या कह रहे हैं कि 16 ग्राम तथा 25 ग्राम द्रव्यमान की दो गेंदें समान गतिज ऊर्जा से चल रही हैं। देखिए गे-, गेंदों की जो है गतिज ऊर्जा वो समान है, उनके संवेगों का अनुपात निकालना है। तो संवेगों का अनुपात अब निकालिए भाई। तो चलिए देखते हैं कैसे सॉल्व करेंगे। द्रव्यमान दिया हुआ है तो यम वन यम टू पहले लिख लीजिए, तो आपका ये यम वन बराबर हो जाएगा 16 ग्राम, ठीक, और यम टू बराबर 25 ग्राम, ठीक, इसको ठीक से लगा ले, ठीक है। चलिए अब सॉल्व करिए इसको, यम टू बराबर ये आ गया कितना, 25 ग्राम, ठीक। आगे क्या कर रहे हैं, दो गेंदें समान गतिज ऊर्जा, दोनों की गतिज ऊर्जा समान है, तो मान लीजिए पहले गेंद की वेग we one है, दूसरे का वेग we to है, तो गतिज ऊर्जाएं समान है, तो पहले गेंद की जो गतिज ऊर्जा होगी half M one V one square, और ये बराबर होगा half M two V two square. तो हाफ हाफ यहाँ से काट दीजिए। हमको निकालना क्या है, संवेग का अनुपात निकालना। तो चलिए फिर शुरू करते हैं कैसे निकालें। यहाँ से अब करेंगे हम लोग यम वन M one V one square और बराबर M two V two square, ये मिल गया। तो यहाँ से जो है यहाँ अनुपात कर लें, यम वन का मान रख लीजिए पहले सोलह वी वन स्क्वायर और यम टू का मान पच्चीस वी टू स्क्वायर, ठीक। तो यहाँ से हमको मिल जाएगा वी वन स्क्वायर और we to square इधर लाइए तो we to square बराबर पच्चीस बटे सोलह। अब ये आया है तो यहाँ से जब हम लोग V one upon V two का मान निकालेंगे, देखिए स्क्वायर है तो इधर आएगा रूट हो जाएगा, तो यहाँ से हमको मिलेगा V one upon V two बराबर ये अंडर रूट में मिलेगा पच्चीस बटे सोलह, ठीक है। तो अब ये हमको मिल गया यहाँ से V one upon V two का मान, तो इसको लिखेंगे we one, ये यहाँ से V one upon V two बराबर पाँच बटे चार, ठीक, ये मिल गया। अब इसके बाद क्या करेंगे, यहाँ से क्रम से इसको सॉल्व करिए। निकालना क्या है, संवेगों का अनुपात। पहले का संवेग होगा यम वन we one, दूसरे का संवेग होगा यम टू we to, यही निकालना है हमको। तो चलिए निकालते हैं। यम वन का मान कितना, सोलह रख लीजिए, और बटे यम टू हो गया आपका पच्चीस, और गुणे में V one upon V two का मान ये मिल गया पाँच बटे चार, ठीक। अब इसको काट दीजिए, चार चौके सोलह और पाँच पच्चे पच्चीस, तो ये बचा कितना, ये संवेग का अनुपात मिल गया चार अनुपाते पाँच, तो चार बटे पाँच ये अनुपात हो गया। तो ऑप्शन में देखिए कौन सा सही होगा, ये पाँचवें में ये दूसरे वाले में दिया है चार अनुपाते पाँच, तो ये चार अनुपाते पाँच यही ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। चलिए अब इसके बाद देखते हैं छठवां प्रश्न। छठवें प्रश्न में क्या कह रहे हैं, इसको पढ़िए। एक तार का प्रतिरोध आठ ओम है, तार का प्रतिरोध जो है वो आठ ओम है, तो आर बराबर हो गया आठ ओम, ठीक। फिर तार को खींचकर लंबाई दोगुनी कर दी जाती है तो तार का प्रतिरोध कितना होगा। अच्छा, तो ये पहले प्रतिरोध जो है, चलिए इसको स्मॉल are मान के चलते हैं ना, फिर से लिखें कि ये स्मॉल are बराबर आठ ओम, और जब जितने गुना मान लीजिए एन गुना अगर कर दिया जाता है तो प्रतिरोध आर बराबर हो जाता है N square into R, N square गुना प्रतिरोध बढ़ जाता है। तो एन का मान कितना दिए हुए हैं, दो, तो दो का वर्ग स्मॉल are का मान आठ। अब ये सॉल्व कर लीजिए, दो दूना चार और गुणे आठ, आठ चौक बत्तीस, तो आर का मान कितना आ जाएगा, आर का मान आ गया बत्तीस, ठीक। ये लिखेंगे आर बराबर बत्तीस ओम, ठीक। चलिए अब बताइए कौन सा ऑप्शन इसमें सही होगा, ये चौथा वाला ऑप्शन यहाँ पे इसका सही हो जाएगा भाई, ये बत्तीस ओम, ठीक, चलिए अब इसके बाद अगला प्रश्न देखते हैं। पानी पर तैरती वस्तु का आभासी भार है। अब देखिए पानी पर तैरती हुई वस्तु, तो जब पानी में कोई वस्तु तैरती है तो यदि तैर रही है तो समझिए तैर रही है ना तो ये नीचे आ रही ना तो ऊपर जा रही, वहीं स्थिर है, वहीं स्थिर है ना। देखिए तैर रही है इस प्रकार से, जहाँ भी जाएगी इस प्रकार एक ही सतह पे तो तैरेगी, तो ना ये नीचे जा रही ना ऊपर। जब नीचे ऊपर नहीं जा रही है तो क्या होगा, इस पर भार शून्य हो जाएगा। ठीक है, इससे रिलेटेड एक वीडियो हमने बनाया है, इसको जो है अभी इस वीडियो के बाद हम अपलोड कर देंगे, उसको भी देख लेंगे तो और आसानी से समझ में आ जाएगा आपका, आपको कि ये आभासी भार शून्य क्यों होगा। आभासी भार शून्य क्यों हुआ कि ना तो नीचे जा रहा ना ऊपर जा रहा, संतुलन की अवस्था में तो भार शून्य होगा। संतुलन की अवस्था में क्यों है, ना तो ऊपर नीचे जा रहा है, संतुलन की अवस्था में है। देखिए ये गति कर रहा है ना, तो संतुलन की अवस्था में जो वस्तु होती है तो स्थिर होती है, बात क्या है, स्थिर होती है। लेकिन यहाँ क्या है कि ना नीचे जा रहा ना ऊपर जा रहा है, तो आप भार, भार जो होता है पृथ्वी द्वारा, पृथ्वी जितने बल से अपनी ओर खींचती है वही भार होता है, तो ना नीचे नहीं खींच पा रही तो भार शून्य हो जाएगा। तो चौथा ऑप्शन इसका क्या होगा, सही होगा। ठीक, तो इस प्रकार से ये सात सवाल आपके पूरे हो गए। एक बार फिर से पूरा फटाफट रिवाइज कर लेते हैं एक बार में सातों सवाल एक बार में। देखिए बैटरी के टर्मिनल के साथ जोड़े गए विभवांतर यानी सेल का विद्युत वाहक बल दिया गया था, ये सवाल आपका है। तो ई का मान जो है नौ वोल्ट हो गया, और जब बैटरी से जोड़ दिया जाता है तो बैटरी वाला विभव छः वोल्ट दिया था, और ये तार का प्रतिरोध चौबीस, तो ई बराबर वी प्लस वी डैश यहाँ रखेंगे जब पूरा फार्मूले पे तो आर का मान आ जाएगा बारह ओम। ठीक, पहला सवाल ये हो गया। और दूसरा सवाल क्या, दो सेल के दिए विद्युत वाहक बल दिया है, ये क्या है, विद्युत वाहक बल दिया हुआ है, वी का मान और आंतरिक प्रतिरोध दो ओम है और दो ओम समांतर क्रम में जुड़ा तो समांतर क्रम में जोड़ करके आंतरिक प्रतिरोध निकालेंगे, एक बटे दो एक बटे दो करके एक आएगा। ठीक है, आधा आधा जोड़ेंगे एक आ जाएगा, तो आंतरिक प्रतिरोध एक हो गया और बाह्य प्रतिरोध कितना, वो भी एक है। अब सेल का विद्युत वाहक बल ई बराबर इतना होता तो आई बराबर E upon R plus R होता है, तो दोनों एक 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 दो हो गया, भाग दे दिया आ गया तो धारा। ठीक है, चलिए अब तीसरा प्रश्न क्या है, दो तरंगों के आयाम का अनुपात दिया गया था, तो आयाम का जब अनुपात दिया हुआ था, देखिए A one upon A two एक बटे चार है और तीव्रता का अनुपात जो है वर्ग के अनुपात के बराबर हो जाता है, होता है, तो यहाँ एक बटे चार रखेंगे, एक बटे सोलह हो जाएगा, ये हो गया। अब इसके बाद चौथा प्रश्न जो है, ये चौथे प्रश्न में क्या कह रहे हैं कि 100 वाट और 220 वोल्ट, 250 वोल्ट लिखा है, तो P और V दिया है, तो P equal to V square upon R होता है। अब यहाँ जब सॉल्व करेंगे क्रम से, तो आर बराबर we square upon P I, we का मान रखे पच्चीस पच्चीस छः सौ पच्चीस हो गया, गुणा कर लिए तो ये छः सौ पच्चीस आ गया इसका। ठीक, ये तो बहुत बार आप लोग लगाए हैं। चलिए अब चौथा पांचवा प्रश्न अब देखते हैं। पांचवें प्रश्न में क्या कह रहे हैं कि ये देखिए दोनों द्रव्यमान दिया हुआ, गतिज ऊर्जा दोनों की समान थी, द्रव्यमान दिया गया था, यम वन का मान बारह कर लिए, यम टू का मान पच्चीस, ठीक है, और पहले का वेग we one दूसरे का वेग we to मान लिए हैं, तो गतिज ऊर्जाएं दोनों समान हैं, तो एक बटे दो एक बटे दो समान करके काट दिया हमने, तो V M one M two का मान रखे पच्चीस और बारह, बारह कितना है सोलह और पच्चीस रख दिए, तो यम we one square इसको लिया है नीचे we to square, तो ये मिला पच्चीस बटे सोलह। अब ये स्क्वायर में है तो V one upon V two, तो इसको जब इधर करेंगे तो ये रूट में हो जाएगा, तो V one upon V two का मान मिल गया हमको कितना, यहाँ से मिल गया चार पाँच बटे चार, ठीक है, V one upon V two का मान पाँच बटे चार आ गया। अब देखिए हमको संवेग का अनुपात निकालना था, क्या निकालना था, संवेग M one V one upon M two V two, तो यम वन का मान सोलह रखे, वी वन का मान पाँच आया ना, V one upon V two पाँच बटे चार आया, पाँच बटे चार रख दिए, और एम टू का मान पच्चीस, चार चौक सोलह काटिए, पाँच बटे पच्चीस तो चार बटे पाँच आ गया आपका, ठीक है। तो ये पहला वाला ऑप्शन इसमें सही हो गया। इस प्रकार छठवां देखेंगे कि एक तार का प्रतिरोध जो है आठ ओम है, ये स्मॉल are आठ ओम है, दो गुना कर दिया गया, तो जितने गुना कर दिया जाता है तो यन गुना मान ले मान लीजिए किया गया है तो यन स्क्वायर गुना प्रतिरोध बढ़ जाता है, ठीक है। तो ये मिल जाएगा आपका, ये दो दूना चार आठ, ठीक। अब ये हो गया चार आठ चौक बत्तीस ओम आ गया, ठीक। चलिए अब इसके बाद पानी पर तैरती वस्तु का भार जो है वो शून्य होता है, इस प्रकार से हो गया। देखिए ये एक तार का प्रतिरोध, हम एक सवाल आपको दे दे रहे हैं, इसको आप लगा के लाइए क्या कि एक तार का प्रतिरोध, ये प्रश्न में देख लीजिए क्रम से, एक तार का प्रतिरोध पाँच ओम है, तार को, तार की लंबाई यदि आधी कर दी जाए तो नए तार का प्रतिरोध कितना होगा, ठीक है। इस सवाल को आप लोग लगा करके कमेंट में इसका उत्तर देंगे, ठीक है। कैसे, यन का मान इसमें कितना दिया हुआ है एक बटे दो और स्मॉल are पाँच दिया हुआ है, ठीक है। अब इसको आप सॉल्व करेंगे और सॉल्व करके आप बताएंगे कि प्रतिरोध जब लंबाई आधी कर दी जाती है तो प्रतिरोध कितना हो जाता है। चलिए पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।